नमस्कार दोस्तों, इस समय की सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि इंडिया बारह हज़ार से कम के बिकने वाले चीन के स्मार्टफोन जैसे ओप्पो, वीवो और realme या xiomi जैसे कंपनी को बैन कर दिया गया है। जी हां दोस्तों, इस बात का यकीन मानिए यह खबर एकदम सही है और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि भारतीय स्मार्टफोन्स के ब्रांड जैसे लावा, माइक्रोमैक्स और कार्बन जैसे अन्य कंपनियों को बढ़ावा मिले। दोस्तों चीन के स्मार्टफोन अगर आप खरीदने जाओगे तो बारह हज़ार के नीचे अधिकतर realme, redmi और xiomi जैसे फ़ोन देखने को मिलेंगे जो भारत में अस्सी से नब्बे प्रतिशत की मार्केटिंग करती हैं। भारत सरकार को इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है क्योंकि यह कंपनियां टैक्स नहीं देती हैं। एक तरफ से कहा जाए तो चीन की फ़ोन की कंपनियों ने टैक्स के साथ खिलवाड़ कर रही थी, घोटाला कर दी थी, जिसके कारण सरकार परेशान होकर ऐसा फैसला सुनाया जिससे चीनी मोबाइल कंपनियों को बड़ा झटका लग सकता है। और हो सकता है अब भारत लावा, माइक्रोमैक्स और कार्बन जैसे फ़ोन में अच्छे फीचर्स के साथ मार्केट में निकाल सकती है। इससे भारत को फ़ायदा भी होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको यह भारत सरकार का फैसला कैसा लगा कमेंट में साझा कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और अगर आप News Justify पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.